है वी आर न उत्राखंड हम इस समय उत्राखंड में हैं हरिद्वार में हैं देव भूमी बोलिये इसे दो होली सिटी इन दो वर्ल बोलिये अलग-अलग नाम से यह सिटी जानी जाती है लेकिन मेरे साथ आज एक नहीं दो बड़े नेता हैं और दोनों हैं आम आदनी पार्टी के एक हैं करनल कोठेयाल करनल साब आम आदनी पार्टी के उत्राखंड में ना की सिर्फ चेहरा हैं बलकि एक ऐसा नाम है जिनकों की ना चाहें वो बीजेपी हो चाहें वो उपोजिश चीप मिनिस्टा, अर्विन जी, हम हैं इस तरव उतराखंड में, तो मैं स्टार्ट उतराखंड से करता हूं, करनल साब यहां बैठे हैं, आम लोगों से मैं आता हूं बिलकुल बॉर्डर से, बिजनोर से, वो मेरा पेत्रिक गाउँ है, बिजनोर नजीवाबाद, तो अगर तो तरह खंड आना होता तो वहां से हो क्या आना होता तो वहां के लोग भी कहते हैं यहां के लोग भी कहते हैं कि देखिए करनल साब को तो कोई कुछ कह नहीं सकता है करनल साब का इसा one-mêmeao आजिकल जेशी लैंगुज चल रही इसको तो कॉ भाद बीजेपी कंग्रेश वाले करते हैं उन के नेता करते हैं गालि क् लूज करते हैं उनको करने तो अपने को फैपने को ते जंता से मतलव है हमें तो जंता का प्यार मिल रहा है, जनता का विश्वास मिल रहा है, जनता का साथ मिल रहा है, नेताओं से अपने को क्या लेने दना है, हम दोनों को राजनीती करनी नहीं आती, हमें काम करना आता है, स्कूल बनवाने हो, अस्पताल बनवाने हो, पानी, बिजली ठीक करना हो, कॉन्टैक्ट अर्विन केजरिवाल, राजनीती करनी हो, contact those people. अकेली हमारी party है, जो जनता के मुद्दों की बात कर रही है, बाकी सारी party हैं गाली गलोज कर रही है, क्लीशे नहीं लगता सर, नहीं, आप मेरे को एक party बता दो, पूरे देश में जो ये कहे कि मैं स्कूल बनवा दूँगा, इसलिए वोट दे दो, किसी नेता का ये statement दिखा रवन दो, बीजे पी कहती है, आप रैलीज में यही कहती है, हरुण जी, हम यही कहती है, खुले हम कहती है, कि मैंने दिल्ली में स्कूल और अस्पटाल बनवा दूँगा, मेरे को वोट दे दो, कौन नेता है आज स्कूल अस्पटाल बिजली पानी सड़क के नाम पे वोट वोट दोगे, ढाचा यूही चलता रहेगा, ऐसे जैसे चल रहा है, लूट चलती रहेगी, हमें वोट दोगे, आपके बच्चों के लिए शांदार सरकारी स्कूल बनाएंगे, शांदार महला क्लिनिक बनाएंगे, अस्पताल बनाएंगे, फ्री में इलाज करेंगे, 24 गंटे बिजली देंगे, बिजली फ्री में देंगे, पानी देंगे, सडक देंगे, आम आदमी को तो यही चाहिए सुनने में, it sounds fabulous, मतलब ऐसा लगता है कि इंडियन पॉलिटिक्स 20 साल अगे चली गई, 30 साल अगे लेकिन करनल साब, उत्राखंड में तो पहाड़ी इलाका है, बिजली हो, सडक हो, डेवलप्मेंट हो, लोग कहते हैं, कई गाओं ऐसे हैं, जो भी आज तक कुछ पहुँच गाओं हैं, उनमें ये सुविदाएं आजाएं, तो खाली पहाड़ी लोग नहीं, बाकी जो नीचे रहने वाले लोग हैं, वो भी पहाड़ में आना चाहेंगे, और ऐसे सुविदाएं तो मिलनी चीए, जनता का हक है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि सीधी जनता है, सीधे लोग ह उनको क्या ये चीजें नहीं मिलनी चीएं, ये तो हमें लेकर के जाना चीए, ये तो सरकार का नैतिकता है सरकार की, कि किस प्रकार से वो जनता जो उने चूज करके ला रही है, उन तक चीजे पहुचाई जाएं और ये दुख की बात है कि 75 साल में इन पार्टियां गाओं गाओं में बिजली पानी, स्कूल, अस्पिताल नहीं पहुचा पाए, हमने 7 साल में कर दिया, दिली में 5 साल में कर दिया, दिली में ये 70 साल में नहीं कर पाए हरदवार में अपीश है आगिज हम जाएं दहरादून में अपशन्क नहीं यहां तक तनक्का पहुत जादा है अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजता है तो और सरकारी स्कूल की हाला ता पूछलो यह वचिएवल। लोग इतने इतने साड़ी लोग बैठे हो है खंडर बने हुए उत्रखंड के सरकारी स्कूल, वहीं असली जनता पढ़ती है, वहीं असली लोग अपने बच्चों को बेजते हैं। सत्टर साल में अगर इन से सरकारी स्कूल ठीक नहीं कुल несे बना पाए अगर सतर सौल में पना स्पटाल डिस्पेंसरीों का बुरा खाल है स्कूलों का स्कूल खंडर बने पड़े हैं दवाइं मिलती नहीं है मशीने खरब पड़ी एब स्पतालों के अंदर वो फिक हम ले आए हैं और जब हम करनल साहब अलग से बात करें तो मैंने कहा भी कि आपके ओपर कोई अटाक नहीं कर पाता परस्टनली सब कहते हैं ने भई करनल साहब हैं दो दो गोलियां अंदर कैसे आप मतलब अटाक करें पॉलिटिकली अच्छा नहीं सांग करता है अरवन जी कि आ जारनाथ इतना वड़ा डिजास्टर था अगर राजनीती होती तो मेरे को दर ही लगता है कि आदारनाथ बन सकता अगर राजनीती ही चलिए तो यूज़ फांडेशन जैसी संस्ता हैं जासे की फ्री ओफ पॉस ट्रेनिंग लेने के बाद 10,000-12,000-12,000 बच्चे फोज में हो रहे हैं यह राजनीती से नहीं चलते हैं जो इस यह लोग चला रहे हैं यह चलते हैं लीडर्शिप से हमें लीडर्शिप यह बाती है उसी लीडर्शिप को हम लेके चल रहे हैं इनकी परिवाशा इनकी रहने देते हैं हमें उससे फरक थोड़ी पड़ता है हम तो अपन जब उन्हेंने हमारे काम करने के तरीके देखे, तो उनको लगा कि शेयर यह हमारे साथ आकर आएगा, तो हमारी पार्टी अच्छी होंगी, मेरे को ऐसे लगता है, लेकिन उनके काम करने के तरीके मेरे को पसंदनी आए, कहते हैं, उठक बैठक जो होती है, सुबह सुबह कि यहां नहीं जाना पड़ता आपको औरविन जी वनीज जी के पास मैं दो बार यहां पर आए आप समझ जाएंगे धामी जी 24 गंटे वहीं बैठे रहते हैं कोटियाल साब के वल दो बार पिछले 6 महिने में दिल्ली आया है अभी तो खटीमा में है धामी वैसे तो वहीं बै 2013 में केदारनाथ में आपदा आई थी केदारनाथ पूरा द्वस्त हो गया था उसका पूरा पुरनर निर्मान इन्होंने किया था इन्होंने अपनी टीम लेके गए थे लोगों को लगता था पता नहीं वापस उसी ग्लोरी में आपाएगा कि नहीं आपाएगा ये अपनी पूरी टीम लेके गए थे और इन लोगों ने वहाँ पर उसका पुर्णर निर्मान किया। यूथ फांडेशन करके रिटायर्मेंट के बाद इन्होंने एक संस्था खुली। दस हजार बच्चों को इन्होंने निस्वार्त भाव से अपने पैसे से ट्रेनिंग दे के फौज में भरती कराया। वहाँ अगर पॉलिटिक्स आ गई होती तो ना तो केदारनात का पुनर निर्मान होता और ना बच्चों को नौकरी मिलती। जहाँ जहाँ गंदी पॉलिटिक्स आ जाती है वहाँ काम नहीं होता। इसलिए मैंने का हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती हमें स्कूल ठीक करने आते हैं हमें इस्पताल ठीक करने आते हैं हुए कि इदारनात क्या पूनर निर्पान करना था ? बच्चे को नौक करी देन्हां था ? यह लेकिन वो तो यह कह रहे हैं कि हैं कि जसके चार कर ना था ? इसके चारत दिन के बाद हम मीडिया वाले थे मैं और मेरे देखी साथ एक और ओगनाइजेशन के अम लोग एक साल तक जब आपदाई कोई काम नहीं वहाँ पे जब कहीं ऐसा लगा कि कोशिश तो करनी चीए, तो तब हम भी तो सरकार के इस्ता थे, हमने NIM के प्रिंसिपल थे, पर NIM का टास्क नहीं होता ये वाले काम करना, वो तो हमारी कुछ खासियत दे कि तब जा करके हमको बेजा, हम तो इंजिनियर भी नहीं हैं, इंफेंट्री वाले हैं, इंफेंट् करनल साप कोई डाउड नहीं लेकिन तब भी, अरविण जी, इफी तो पॉपलर, इफी तो गोड़ी हैं, जो भी नहीं पार्टी आती है, उसका वोट शेयर एसस करना बड़ा मुश्किल होता है, मैं दिल्ली का एक्जाम्पल देता हूं, दो हजार 12 में हमारी पार्टी बनी, 2013 में, दिसंबर में हम दिल्ली का चुनाव लड़े, एक महीना पहले नवंबर में जितने भी ओपिनिन पॉल आये, पता नहीं आपने कराया था कि लिए, हमें 6% वोट दे रहे थे, और 8 दिसंबर को चुनाव था, नवंबर में हमें 6% वोट दे जीते गानवार्यजियरिवाह, हम जीते हैं आपने का चुनाविका खुनाव, और 28 ब्त करोणावी मैज़ते हैं पहला कॉशन ही आएगा, कि मैं कॉंग्रेस को वोट क्यों दूँ, वो क्या करेगी, कॉंग्रेस का तो कोई एजेंडा ही नहीं है इस बर, मैं बीजेपी को वोट क्यो दूँ, बीजेपी क्या करेगी, बीजेपी का तो कोई एजेंडा ही नहीं है, आम आदमी पार्टी कह रही आपके परिवार का फ्री में इलाज करेंगे, हम आपकी बिजली 24 गंटे कर देंगे, बिजली मुफ्त कर देंगे, हम आपकी महिलाओं को हजार हजार रुपे देंगे, जितने रिटायर फॉजी हैं सब को सरकार में नौकरी दें, इतना बड़ा एजेंडा सोच समझ के के वल पार्टी तो बात कर रही है न, उनके परिवार के बारे में, उनके भले के बारे में, और तो कोई बात ही नहीं कर रहा है, अरविन जी, आपने कह दिया है, कॉंग्रेस का कोई एजेंडा नहीं चले है, मैं मान सकता हूं, there are two tussled up within the first family, कि बार रहे है कि गांधी है, लेकिन बीजेपी कह रही है कि भई हम तो, मतलब एजेंडा की बात कर रहे है, उनके अलग-अलग मुख्यमंतरी आके, कभी मध्य प्रदेश वाले आके, उनके पास एजेंडा नहीं है, उनके अस मुख्यमंतरी बहुत सारे हैं, तो बिना जनता के सपोर्ट के मुख्यमंतरी तो न वेड़ा गर्क कर दिया उत्तरा खंड का और पांक साल दे लो ऐसे ही चलेगा ढर्रा यूही चलेगा यह तो कुछ करने वाले नहीं हैं आम अजमी पार्टी को एक मौका दे के देख लो नए लोग हैं नई पार्टी हैं नया चेहरा हैं नए केंडी रेट हैं नई सोच हैं करने में तो कोई हर्च नहीं है अगर काम अच्छा नहीं करें अगली बार उठा के भैक देना आप काहा कि देखिए बीजेपी और कॉंग्रेस पॉलिटिक्स करती हैं मैं नहीं करता हूं अभी पिछले 24 गंटे में जितना ट्रैक्शन आपके ट्वीट्स को मिल रहा है करनल आपको याद हो तो उसने भी का ट्वीट्वीट्व चल रहा है सर बहुत पॉपुलर हो रहा है ट्वीट्वीट्व आपका और उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी योग या दितना तो वो कहते हैं कुछ तो आपने उनी की भाचा में रिप्लाई किया है और प्रधान मंतरी जी ने जो कमेंट किया था स्टाट तो प्रधान मंतरी ने संसद में कहा और ये कहा अरविण जी कि दिल्ली की गलियों में लाउड स्पीकर लगाके मेगाफों लाके ये बोला गया कि जाओ यहां से तो मेरा ये कहना है मैं हूँ प्रधान मंतरी जी हैं योगी जी हैं हम लोगों को जनता ने बड़ी उमीदों के साथ चुनाएं हमें एक जिम्मेदारी दी है हम लोग जिम्मेदार पोजीशन पे आएं मेरे लिए मामला यहां खतम है, इसके उपर मैं अब और कोई टिका टिपनी नहीं करूँगा. आप नहीं करेंगे, लेकिन अब आप देखिए, अब हर चीज में तो आप मीडिया को आप कोशते ही हैं, अभी वे आपने कोश दिया, फिर आप कहते हैं कि अर्विन में कुछ नहीं, दोनों तरफ, उन्होंने का सुनो केजरिवाल, आपने का सुनो योगी, जब पूरी मानफ कहा था उसका, उनको मैंने जवाब दे दिया, अब इसके उपर मुझे और कुछ नहीं कहना, चीक है, बट, इस इट, अन इंडिकेशन दा अर्विन, केजरिवाल, है जो आप कहते थे, अलाग है, अलाग है, अलाग है, इनी के रंग में रंग है, सब के रंग में आप आप जूटे आरोप तो नहीं लगा सकते, आप कहोगे केजरिवाल चोरी करता है, तो उसका जवाब तो दूँगा मैं, जैसी भाशा में आप बोलोगे, वैसे ही वापस मिलेगा, जैको जी इजजत देने से मिलती है, इजजत दो, इजजत लो, आप अगर इस किसम का आरोप दि दिया, बस यहाँ बात खतम, अब वापस हम अपने एजंडा पर आ जाते हैं, स्कूल, बिजली, अस्पताल, पानी, सडक, और प्रधान मंतरी के कॉमेंट पर, उन्होंने कहा, उन्होंने बिल्कुल गलत बोला था, मैंने लिखा, प्रधान मंतरी जी आपको शोभा नहीं द यह एज अपर आफ स्लिपर्स, जी आपके पस तीन ऑप्शन है, एक बीजेपी कॉंग्रेस है, ब्रस्ट है, लूट लिया, एक किस साल में बहतर हजार करोड रुपे का करजा चड़ा दिया उतर खंड पे, इन दोनोंने मिलके, बहतर हजार करोड का कर्जा बताओ पता नही विर थोे मंने करोडी ओते हैं, यहाउं इCाम थोडे हैं? जब अख़च करा? कर आफ जून तराखंड में 21रों में एक भी स्कूल निया भनाया इक भी इस्पितल निया भनाया एक भी Cowेज भनाया एक भी निवर्स्टी नी नि बना शें एक भी institution नहीं बनाया कोई dispensary नहीं बनाई कोई सड़क नहीं पैसा खर्चा कहा करा इन्होंने है सारा लूट के ले गए इन्होंने Swiss bank को में और पता नहीं कितनी property यह बना रखिया है इन लोगोंने एक एक नेता एक उतराखंड का लड़का मिला बोला जी इनसे यह पूछो नेताओं से एक एक नेता से BJP Congress बोला जी इनसे यह पूछो भाई साब अपनी property calculate करके बताओ जरा कितनी है बोला यह calculate नहीं कर सकते इतना इन्होंने कमा रखा है इनको खुदी याद इनको खुदी याद नहीं है यह बंद करेंगे इस लूट को बंद करेंगे और केवल आम आजमी party कर सकती है दिल्ली में करके दिखाया है यह जो पैसा अब Swiss Bank कों की तरफ जा रहा है यह सारा पैसा अब जनता की तरफ जाये करेगा मैं इसलिए आपको रोक रहा था कि is it just shoot and scoot क्या यह सिरु बोल के और निकल जाने वाली बात है क्योंकि सबसे बड़ा अर्विन जी यह होता है जब आप दिल्ली में भी जवाब कॉमेंट करते हैं बोलते हैं आपने कहा कि वो लोग चोरी करते हैं कि अर्विन जी को बोलने की कला में मात देना असांग नहीं है लेकिन वो यह कहते हैं कि अर्विन जी आप उनके उपर आलिगेशन लगाते हैं वो आपके उपर आलिगेशन लगाते हैं वो तो तू गलत तू गलत तू गलत चलता रहेगा आप उनको बोले, आपने बोले, स्कूल नहीं बनाए, ये नहीं बनाए, वो नहीं बनाए, वो बोलते हैं, लो मैं लिस्ट दे रहा हूँ अभी आपने ये बोला, अभी मैं इसको ओनेर करूँगा, वहां से लिस्ट आ जाएगी 15 college 15 15 ये 15 वो तो आप इदर से उधर जनता को ये लगता है कि it is just 2-2 my way fight और कुछ ने दिक्टत ये है ढाक के तीन पाज जिसे कहते है कहावात है वो हो जाता है वो कहते हैं अरविंग जी दिल्ली में गलत कर रहे हैं हैं कि आपके दिल्लि महला क्लिनेग दस हैं मेरे पास मतलब उनके जो अलिगेशन भी होगा सन Yum मनोई श्दीवारी उनका वह खार यह ऐसर दिन पूंच जाते हैं आपके महला क्लिनिक पर वह कहते हैं देखो यह वाला बंद है यह वाला बंद है वो कहते हैं अभी आपने कोई नई लिकर पॉलिसी लाए, आजकल वो चड़ा हुआ है, बड़े-बड़े मंत्री आके वहाँ पे धरना दे रहे हैं, तो वो मतल़ काउंटर ऐलिगेशन करते हैं, मैं आपको एक टेस्ट देता हूं, जी प्लीज, उत्राखंड के बहुत सारे लोग दिल्ली रहते हैं, हाँ बहुत रहते हैं, है ना, मुझे लगता है कि उत्राखंड के हर परिवार में कोई ना कोई आप किसी को रिष्टेदार, दोस्त, जान पैचान वाला दिल्ली जरूर ह आप दिल्ली में फोन कर ये नेताओं के पडल वो मत करो, ये बिल्कुल सही क्या रहे हैं, भई मैं चार चीज बोलूँगा, वो भी चार चीज बोलेंगे, इसमें कुछ नहीं रखा, जी, आप उत्राखंड आप दिल्ली में किसी भी यार दोस्त, रिष्टेदार को फोन कर पूछ लो, और उस से पूछो के जरीवद क्सायी काम कर रहा है, खुश हो, अगर वो कहें कि जरीवर सही काम नहीं कर रहा है, इतना confidence हरा है, इतनी बड़ी बात, और कुई पाटी वाला बोल सकता है, इतना confidence हरा है, मैंने डिल्ली के चुनाव के पहले बोला था, डिल्ली के लोगों को एलान किया था कि अगर आपको लगता है पांग साल में मैंने काम नहीं किया मेरे को वोट मत देना जनता ने 62 सीट दे दी इसका मतलब काम किया अब मैं उत्राखंड के लोगों को मैं गोवा में भी कहके आया हूँ दिल्ली में अपने रिष्टेदारों को फोन कर लेना दोस्तों को फोन कर लेना पूछना भी केजरिवाल के काम से खुश हो वो कहे नहीं केजरिवाल ने सही काम नहीं करा वोट मत देना मेरे को उत्राखंड में और अगर कहे सही काम किया नेताओं को बोल जा फिर वोट दे देना यहां भी दे देना यहां भी ठीक कर देंगे क्या कॉंग्रेस कह सकते है कि राजस्थान में फोन करके पूछ लो की सही काम किया की नहीं किया क्या बीजेपी कह सकती है मध्य प्रदेश में या उत्र प्रदेश में फोन करके पूछ लो सही काम किया जी जेपी तो कहती है यूपी में करो बीजेपी तो कहती है बीजेपी का तो यहीं फोन करके सारे बैठे हैं इन से पूछ लो अच्छा काम करा कि नहीं करा करनल साप आपकी चोई सरविन जी उत्राख़द में आदमी पार्टी ने करनल साप को चोई किया हमने करनल साप को चुआ है आपने भी सर्टिफिकेट दिया सारे पार्टी वाले कह रहे यार आदमी तो अच्छा चुना अरी शिरावत के बारे में कहते हैं कि आदमी तो अच्छा चुना इस पर वो जड़के नहता है धामी साब के बारे में कहते हैं कि आदमी तो अच्छा चुना हमारे वाले को सारे कहते हैं आदमी तो सही चुना अब आदमी सही चुना, इतने सारे काम कर दिये, इन्होंने, जब ये राजनीती में नहीं थे, तब ही इतने काम कर दिये, एक मौका तो दो इसको बंदे को, थोड़ी ताकत आएगी, इसने, दस हजार बच्चों को नौकरी दिलाई, जब इसके पास कोई पावर नही थी, दिली में आपने, आपने अपना मॉडल सेट किया, पंजाब में ये राज अफ कमिंग टू पावर, उतराखन गोवा में आप ट्राइ कर रहे हैं, यूपी में आप है नहीं ना के बरावर है, बहराल जिस तरह की लड़ाई हो रही थी, दोनों मुख्यमंत्रों के बीशे यूपी के चकर में आपने एक तो टीम एक तो टीम एक तमगरजी, दोनों पार्टियों से निवेदन करूँगा, साथ बैठ के तैह कर लें कि किसकी टीम B है हम, किसकी टीम A हम, A, B, C, A सबसे अच्छा होता है, B उससे खराब होता है, C सबसे खराब होता है, ग्रेड होता ह आपके बोलने ही कला तो अभी से थोड़ी हम तो, राम नीला मैदान से देख रहे हैं, अर्विन जी, बट करनल साब, मैं नहीं सर, इनसे बड़े-बड़े नेता सीख रहे हैं, लेकिन मेरा दिक्कत सिर्फ यह है, कि जो counter allegation और जो allegation की fight हो गहीं पर रुख जाती, अर्वि इसको गलत बोल रहे हैं, वो उसको जुटा बोल रहे हैं, असलियत है क्या, करनल साब, लेकिन अर्विन जी तो कभी किसी के खिलाप नी बोलते, वो इनके खिलाप बोलते हैं, मेरा नाल ना, सबसे बड़ी खासिया तो उनकी यह हैं, कि लिंग ग्राउन पे काम करा है, जब देखिए फॉजी को तो कुछ बोल नहीं सकते और आपको करनल साब जैसे मैंने का यह वन इंपेकबल रेपुटेशन सर्थ तो इस अलवेस तो लर्न फ्रम उसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन अब जब आप पॉलिटिक्स में आगए है तो आपको भी अब तयार रहना पड़ेगा से जैसे उन्होंने का अरविंजी कि अगर माल लूँ एक शण के लिए तो सुबीर बादल ने चन्नी ने किस-किस ने पचास-पचास आदमी लगा दिये थे तो यहां पर हरीश रावत ने रोका थोड़ी है किसी को यहां भी हो सकता है लगे हो लोग पताँ क्यों ने बोल क्यों ने जिस दिन मैं बोली जैता हूं से पताई किया है अंप रित तो अब मिलता ने है कि आदमी हमेशा अमर हो जाएगा GUY ने कभी जाना है हम भी कभी ने कभी जाएंगे तो हमारे हां जो सिस्टम है जिस इलाके के हमें निवेये हैं और रहने वाल से लिए रहने वाले गड़वाल में जब आद्नी जाता है तो उसकी बॉडी को ना हर्दवार लाया जाता है वहेह हर्दवार च Wesokasonar हम बैटे हुए हैं करा मिःकेडिक में अइमारी हम पता है एक लगडी की चिता बनेगी उसके उपर हमें लिटाया जाएगा उसके बाद आग लगाई जाएगी हमारे तो कई बच्चे भी नहीं है लेकिन इतने सारे बच्चे उत्राखंड में वो कहीं हमारी चीता जला रहे होंगे जब चीता जल रही होगी ना तो अचानक आवा जाएगी टन टन दो लोहे के टुकड़े जो आज सक हमारे साथ में वो जमीन पर किसरे होंगे तो हमें किसी कर बताने की जरू ठोड़ी है तो लोहे का टुकड़ा जो पाकिस्टानी लेकर के आया था उसको मैं इस पावन भू में छोड़ूँगा अपने शरीर से मैंने बाहर भी नहीं निकाला है उसको अर्वन जी is too happy अर्वन जी कह रहे हैं ऐसा अदमी मेरे को एक और कहीं धरोदर मिल जाए तो मैं एक और और इदो सरकार और बना लोगा अर्वन जी आपकी स्माइल बता रही है कि मेरे को ऐसा अदमी एक दो और मिल जाए अर्वन जी दू यू फील और इस दाट इसी पंजाब में आपके पास एक ऐसा था क्योंकि फार्मर्स प्रोटेस्ट हुई अर्वन केजरिवाल चुप रहे इतनी बड़ी प्रोटेस्ट हुई आए वापस ले लिए प्रधान मंत्री ने मैंने देखा नहीं कि इस तरह का हो प्रधान मंत्री ने आए माफ़ी मांगी प्रधान मंत्री ने का I am taking it back लेकिन अर्विन केजरिवाल चुप रहे है दिल्ली के चारो तरफ ये हो रहा था हमने throughout farmers का support किया हमने वहाँ पे उनके लिए पानी का इंतिजाम किया हमने वहाँ पे उनके लिए खाने का इंतिजाम किया आज आप बोल रहे हैं अर्विन जी लेकिन उस समय आप शांत थे सारे farmers कह रहे हैं शांत कहां थे मैं खुद तीन बार गया था महाँ पर ये बड़ा मुद्दा भी बड़ा बना था कि जब वो फार्मर्स दिली की तरफ आ रहे थे शुरू शुरू में तो केंदर सरकार से हमारे पास फाइल आई थी कि हमें ये छे स्टेडियम जेल में कनवर्ट करने हैं केंदर सरकार का प्ल मों रहे श्कें चांआ था काफी बड़ा चला था किसानों ने शुक्रिया अदा किया था हम लोगों का उसके बाद हमने वह पर लंगर लगाये थे सारे MLA's की duty लगती थी महां पर खाना खिलाने के लिए पानी का इंतिजाम किया था टॉयलेट का इंतिजाम किया था महां पर सारा इंतिजाम किया था मिनिक तो अगर इतना अच्छा है अरबिंजी तो वेस्टन यूपी में आमाधनी पार्टी हर चीज चुनाव से साथ थोड़ी होती है मैं अगर करिंगा के सेवा करके आऊं और उसके बाद कहूं भी अब मेरे को वोट दो यह ठीक नहीं है किसानों का प्रोटेस इस देश का प्रोटेस था हर देश वासी ने उनको सपोर्ट किया केवल केजरीवाल ने नहीं किया और केजरीवाल ने वोट लेने के लिए नहीं किया कि अब मैं इनको सपोर्ट कर रहा हूँ अब चुनाव उसके बाद जाके मैं कौंगा मैंने तुमको देखो सपोर्ट किया था मेरे को वोट दो वोट के लिए सब कुछ थोड़ी होता है एक मुख्यमंत्री कह रहा है वोट के लिए सब कुछ थोड़ी होता है मैं यह भी देख रहा हूँ कि आपके कोश्चन खतम होते जा रहा है यहने कोश्चन तो बहुत है सर मेरे को बोला गया है कि आपके पास टाइम कम है आपकी फ्लाइट है बट मैं यह क्या रहा हूँ एक ऐलिगेशन आपके उपर बीजेपी लगाती है और बहुत दमखम से लगाती है कि आपने डिली के टैक्स पेस का पैसा हरिद्वार साइफन कर दिया अतलब साइफन मीन्स आपने आम आद्मी पार्टी के प्रमोशन में पंजाब में बहुत जादा लगा दिया थोड़ा बहुत उत्रा घंड लगा दिया थोड़ा बहुत यूपी में भी आप ले गए वो तीर्थ्यात्रा जो बेज रहा हूँ तीर्थ्यात्रा में ने ने वो कहते है टैक्स पैसे आपकी अम्बुलेंस वहाँ पे पंजाब में पड़ी रहती हैं बोलते हैं कि दिल्ली वालों का पैसा अम्बुलेंस पंजाब में कौन सी मुझे नहीं पता सर अम्बुलेंस आ call you a fraud. After the rates in Punjab, he says कि ये सारी चीज़े हो रहे नहीं, ये इसका अगला है, मैं आपको बताता हूँ, वो ये कहते हैं that Arvind Kejriwal, BJP कह रहे हैं, BJP के Delhi State President कह रहे हैं, former State President कह रहे हैं, MPs कह रहे हैं, कि दिल्ली के Taxpayers का पैसा, Arvind Kejriwal पंजाब में, आम आदनी पार्टी के प्रमोशन के रहे हैं, आम आदनी पार्टी की एंबुलेंसे पंजाब में घूम रहे हैं, हमारे पास विज्वल प्रूफ हैं, ये एंबुलेंस किसे पैसे ते खरीदी है, Arvind जी, दिल्ली के Taxpayers की, तो पंजाब में क्या कर रहे हैं? देखो, पहली बात तो ये गलत है, दिल्ली की एंबुलेंस पंजाब में नहीं जा सकती और ना जा रही, लेकिन फ्रैंकली अगर मेरे पास पैसा हो, तो दिल्ली की एंबुलेंस में सारे देश में भेज़ दूँगा, सेवा का काम कर रहे हैं यार, क्या गलत काम कर रहे हैं? अगर पंजाब के अंदर हमारी एंबुलेंस जाती है, हरदवार में जाती है, उत्तर प्रदेश में जाती है, तो भलाई करके आती है लोगों का, गरीबों को, बिचारों को, बिमार आदमी को अस्पटाल ही ले जाती होगी, लेकिन जान ही रही है, लेकिन अगर कभी मेरे पास इतना पैसा हुआ, अगर मेरे चली तो मैं पूरे देश में अम्बुलेंस कौनी कौनी में बेच दूगा, पर दिल्ली में? दिल्ली में भी है, तो आप के रहे हैं यह सब गलत है दिल्ली का मिर को भी समझे आ रहे हैं यह क्या बीजेपी वाले शायद मुझे गाली देते देते उन उनके गालियां भी खतम हो गई यह नि वो तो यह कहते हैं दिए आप अपनी पार्टी के करचे पर आया हूं बस दिल्ली के टेक्सपेयर का सरकारी पैसा थोड़ी होता है वो तो इलेक्शन कमिशन हमें पकड़ लेगा अगर हमने कोई गलत काम किये तो भरोसा रखो एलेक्शन कमिशन पर आप कह रहे हैं बरोसा अच्छी बात है न क्योंकि आजकल तो पॉलिटिकल पार्टी कोई भी कॉंस इस पर बरोसा रखती है कहती है कि आपको है न एलेक्शन कमिशन पर? बड़ा काम करके आए हैं, सतर साल में जो ये इतनी बड़ी पार्टियां इस देश के अंदर शिक्षा और स्वास्थ पे नहीं कर पाई, बिजली ये ठीक नहीं कर पाई, हमने साथ साल के अंदर करके दिखा दिया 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 अगर मैंने एक सरकारी स्कूल ठीक कर दिया, शांदार कर दिया, उसमें गरीबों के बच्चे जाके पढ़ते हैं, उनको फ्री एजुकेशन मिलती है, इस से बड़ा राश्टर निर्मान का काम कोई हो सकता है, बीजे पी वाले कहते हैं के एजिली वाल फ्री में क्यों बढ़ सब मुफ्त है गरीबों के लिए, इस से बड़ा राश्टर निर्मान का काम कोई हो सकता है, फिर मैंने बिजली मुफ्त करी, दिली में दो सो, दो सो यूनिट, यहां पे मैंने का थीन सो यूनिट बिजली मुफ्त करेंगे, कहरें के एज जिवाल बिजली मुफ्त क्यों कर वो अमिट शाजी गुवा गए, बोले के जिवाल मुफ्त, मुफ्त, मुफ्त कर रहा है, मैं पूछना चाहता हूँ, अमिट शाजी को सरकार से हर महीने कितनी मुफ्त बिजली मिलती है, चार हजार उनिट, सारे को मिलती है, कम से कम चार हजार, आपको, आप भी तो सीय में, इतने ही, तीन चार हजार उनिट मुफ्त, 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 मिलती है, जनता के पैसे से मिलती है, मैं कह रहा हूँ, जनता को तीन सो उनिट बिजली मुफ्त दे दो तो मिर्ची लगती है इनको, जनता के पैसे से जनता को फ्री बिजली नहीं मिलनी चाहिए, जनता के पैसे से नेताओं को फ्री बिजली मिलनी मिलती रहे, उसमें कोई दिक्कत नहीं, वो फ्री भी नहीं है, ये फ्री भी हो गया, ये क्या है भई, फ्री भी, विदेशों के अंदर इसको सोशल सिक् कर रहे है आपको लगता है आप डिली जैसा अचार के लिए आरे वो गाली इसलिए दे रहिए है यह केजरी वाल ने बिजली फ्री बांट दी कि आप राम नीला मैदान से और अभी तक आपका पॉइंट हो ही है कि पैसा लूट के लिए पैसा लूट के लए पैसा लूट के लिए है का इस्वरी आप इंसे पूछना दोनों पार्टी आप तो बड़े नेतisी बड़े जेनलिस्ट ऊ दोनों इनके पास जाओगे इन से पूछना ये हिसाब दो जनता हिसाब मांगरिया उत्राखंड की 72,000 क्रोड रुपए का करजा चड़ा कैसे तुमने करा क्या इसका इस पैसे का क्रा क्या तुमने 72,000 क्रोड में तो पता नहीं कितने स्कूल बन जाते बंबं हो जाता उत्रा गंड पता नहीं कितने अस्पताल बन जाते बंबं जो आप जो आप नम्मर दे गया का ये पैसा लेकिन अरविंग जी गया का वो तो कहते सारा हिसाब है सरकार के रिस्सम है डाओ बैटो जवाब दो दिखाओ एक तो हिंदुस्ता में तयार होनी चाई दिल्ली में एक पुल बना अब वजीरपुर फ्लाइ ओवर सवा तीन सो करोड का बनना था मैंने दो सो करोड में कंप्लीट कर दिया सवा सो करोड रुपए एक ही पुल में बचा लिया उस पैसे से मैंने जनता की दवाईयां फ्री कर दी अभी मैं गो आ गया यहां भी का यहां जाता है यह पैसा यहां जाता है यह जाता है यह पैसा अब के झाल के देखो का आग्यू में निकान करोड का ब मिपल बना थाronics इससे का जवाब चैहे ना जनता को अरविनझी पोल नह पनाने में तो आप निद इन आप अभी दिल्वार कृर्ण साभ धोई दो ही आप मांग रहा हूँ ने उत्राखंड के असाफ में आता हूँ इस बिकॉस में बोला जा रहा है दर्य और ताइम इसलेस आपको जाना है जिस्माइल लास्टू क्वेश्टिन्स दिल्ली का मॉडल आप मैंने देखा चाहें पंजाब हो उत्राखंड हो गोव आप कहते हैं एक गवर्नर से लगातार चलती रहती है उपर नीचे तू तू मैं में चलता रहता है आप दिल्ली का फॉर्मूला रेप्लिकेट कैसे कर देंगे उत्तराखंड एफर पजाब में इतनी कम पावर थी हमारी लगबग पावर ही नहीं थी उसके बावजूद इतना कर दिया यह त स्कूलों का कुछ पता ही नहीं था हमें तो अस्पताल चलाने नहीं आते थे हमें तो बिजली का भी नहीं पता था हमें तो हमारी नियत साफ थी हम देश के लिए कुछ करना चाते थे जैसे ही सरकार बनी हमने काम करना जल्दी जल्दी शुरू किया और इतना काम हो गया उत पैसा घर नहीं ले जाना हमारे Swiss bank में अकाउंट नहीं है हमें प्रोपटी नहीं बनाने है आज मेरी प्रोपटी उतनी है अर्विन जी आपके वादों की बाती है और यॉर टीम इस इंडिकेटिटिंग आम जिस वाउट तो इंड वादों की बाती है करनल साब फॉजी तो बि बाइट निका लिए आपके अब यह नहीं बोल सकते मैंने बोला निक्या है आजकल कैमरा है सब कुछ रेकॉर्ड करता आपको पता आपकी भी टीम करती है तो उन्होंने आपकी को यह एक बाइट निका लिए उसमें आप कह रहे है यमना मैं साफ कर के दूगा यमना को मैं साफ कर के दूगा आप जब आप से तुवारा पूचा के आप कहते है मैं अब साफ कर के दूगा पाट्चिस तक चौबिच जो आपका निया वाद है तो वो कहते है थे को अर विन केजिवाल आते बोलना बहुत अच्छ आता है वादे नय नय करते लिकिन हर बार जैसे आदिमी को मुफ्त एलाज देंगे. हमने मुफ्त एलाज देदिया, सरकारी इस्पटाल शामदर कर दिया. हमने का था, हम महला क्लेन खोलेंगे, हमने महला क्लेनी खोल दिये. यमना के लिए, हमने, हुमने दो हजार पचाइस की डेड लाइन दी थी. आज भी मैने 3-4 बार जगे जगे कायज आपके चैनल पे भी करते जा रहा हूं 2025 तक अगर मैं यमिना साफ ना करूं 2025 में दिल्ली वाले मिरको वोट ना दे on record है अगर on record है आप छला देना 2025 में जगे जगे कालोनी में छला देना कर दो हजार पच्छिस तक यमना साफ ना हो मिर को वोट मत देना और आज उतराखंड को के लोगों को मैं कहके जा रहा हूं आप से वादा करता हूं पांच साल दे दो आपके सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दूगा सारे सरकारी अस्पिताल ठीक कर देंगे गाउं-गाउं के कार्नल साब, लास्ट सवाल तु यू कार्नल साब, अर्विंद ने बोल दिया कि ये सब हो जाए, प्रैक्टिकली उत्राखंड जो उत्राखंड की डाइवरसिदी उत्राखंड के टेरेन को समझते हैं आप, you think it is deliverable? ये सिर्फ ये नेताओं के वादे हैं दिल्ली से बड़े नेता हैं चले जाएंगे आपको यह रहना आपको फेस करना है एक सेकिंद मतला आपने राइप पर आपने स्माइल तू लाउट मत देखिएगा, आप बोले नहीं मैं तो आपके स्माइल देख रहा हूँ उत्राखंड में जो है, यहां तो और असाने करना दिल्ली में तो जमीन भी दिल्ली सरकार के पास नहीं है लॉएन ओडर दिल्ली सरकार के पास नहीं है कोई कानून जो पास रोता है, तो लेटनेंट गवरनर वो भी केंदर का भेजावा है उत्राखंड में देखो, जमीन भी हमारी है, लॉएन ओडर भी हमारा है, गवरनर भी हमारा है और हमारी जनता जो है, मतलब एक स्वावीवानी जनता है इसी जनता ने आंदोलन करके उत्राखंड को यूपी से अलग करा था जो मुद्य थे, वही तो मुद्य है जिसके की दिली सरकार ने, अर्विंद केज़िवास जी ने साबित करके दिखाया दिली में अगर रोजगार की बात है, तो तराखन में तो रोजगार के इतने जादा संसादन है, लेकिन हो नी पार है, यहाँ पे स्कूल, आपने बोला दून स्कूल, यहाँ तो सबसे अच्छे स्कूल गवर्मेट के बन सकते हैं, क्यों नी बन सकते हैं जब दून स्कूल दिल्ली जैसे जगे जहां नदी भी नहीं और जाडम भी नहीं है वहंपिजली मुफ्थ सकती है यहां क्यों नहीं हो सकती है तो वारा थोडिये है यह तो हकीक्त में और साबित करने वाली चीज़ है अर्विन जी जैसे मैं डिबेट में कहता हूँ, last ending 30 seconds to you, what's your statement on this? On complete national perspective, अर्विन जैसे मैं उत्राखंड के लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि आपने 10 साल BJP को दिये, 10 साल कॉंग्रेस को दिये, इन्होंने उत्राखंड को बर्बाद करने में कोई कसर ने छोड़ी दोनों पार्टियों ने, और 5 साल दोगे, ऐसे ही चलेगा ढर्रा कुछ बदलने वाला नहीं है, इन पार्टियों को अगर और 5 साल दिये, एक बार आम आदमी पार्टी को मौका दे के देखिए, हमने दिल् अगरेज दोनों पार्टियों को भूल गए, उनको वोट ही नहीं देते, पांच साल के बाद उत्राखंड के अंदर आप इन दोनों पार्टियों को भूल जाएंगे, इतना अच्छा काम हम करके दिखाएंगे. So that was Arvind Kejriwal, but Arvind Ji, दिल्ली में MP अभी भी शायद BJP के बन गाए था ना पिछली बाद? MP उनके BJP के. तो दिल्ली के वोटर नहीं वोट किया होगा? Just checking the facts. Just checking the facts. National perspective में वो नरेटिव नहीं है. हम नेशनल लेवल पे एक वोटर सोचता है. अब आप पज़ाब में सरकार बनाने की बात कर रहे हैं. उतराखंड में आप यहां बैटे हैं. गोआ में आप जाते हैं. यूपी में आपके आदमी हैं. अब भी नैशनल पार्टी हुए हैं. तो देखते हैं अगली वर क्या होता है. So that was Arvind Kejriwal कह रहे हैं. कि अगर जो वादा कर रहे हैं and on record नहीं करूंगा. तो वोट मत करना. Colonel Kotiyal and Arvind Kejriwal. Thank you so much sir for talking to Republic. Thank you sir.